Slip disc surgery के बाद की ज़िंदगी। जिस टेक्निक से मैं सर्जरी करता हूँ उसे एंडोस्कोपिक डिस्केक्टमी कहते हैं। इसमें मैं मरीज़ को ऑपरेशन के बाद दो घंटे के लिए हॉस्पिटल में रोकता हूँ और उसके बाद मरीज़ खुद ही चल के घर भी जा सकता है। जिस टेक्निक से मैं सर्जरी करता हूँ उसमें स्टिच निकालने की ज़रूरत नहीं होती और मैं मरीज़ को सिर्फ पाँच दिन के लिए एंटीबायोटिक्स देता हूँ और पेन की मेडिसिन शुरू में एक या दो दिन के लिए ही देता हूँ। पहली बार मिलने के लिए मैं मरीज़ को सात दिन के बाद बुलाता हूँ और दूसरी बार चौदह दिन के बाद। चौदह दिन के बाद मैं पेशेंट्स को बैक स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइजेज या फिजियोथेरेपी एक्सरसाइजेज शुरू करवा देता हूँ। मेरे सारे मरीज़ ऑपरेशन से करीब दस दिन के बाद खुद ही गाड़ी भी चला पाते हैं। तीन हफ्ते के बाद मैं उनको आगे झुकना भी अलाउ कर देता हूँ और करीब एक महीने के बाद वो सेक्सुअल एक्टिविटी भी शुरू कर सकते हैं, बाइक चलाना भी शुरू कर सकते हैं या जिम में जाके प्रॉपर वेट एक्सरसाइजेज भी शुरू कर सकते हैं। Thank you.